Hello students, welcome to Brilliant Minds. I am Aarti, your maths teacher. आज हम करेंगे अपनी एक्सरसाइज 13 ई क्वेश्चन नंबर 15 से स्टार्ट। और लास्ट वीडियो में हमने 1 टू 14 ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए हैं। अब देखिए, आई होप आपने वो वीडियो अच्छे से देख भी ली होगी और आपको सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ आ गए होंगे। इन केस अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक आपको Class 7th ICSE की प्लेलिस्ट, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, अगर आप वो प्लेलिस्ट को क्लिक करेंगे तो आपके पास सारी वीडियोस Class 7th की आ जाएंगी, उनमें से आपको वो वीडियो भी ईजिली अवेलेबल हो जाएगी। अब हम करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 15 स्टार्ट। सो हमें क्या करना है, सबसे पहले जो हमने लास्ट वीडियो में भी सीखा है कि नीचे जो भी डिनोमिनेटर दिए हैं अगर वो सेम नहीं है तो हमें एलसीएम लेना होता है। देन 5 और 2 का एलसीएम क्या होगा हमारे पास, 10। 5 एंड 2 का हमने एलसीएम ले लिया 10। 10 को 5 से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास 2। 2 को x से मल्टीप्लाई कर देंगे, x के आगे कुछ नहीं है मीन्स 1 है, तो जिस वेरिएबल के आगे कुछ नहीं होता 1 होता है, तो 2 1 ज़ा 2। अगेन यहाँ पे बहुत ध्यान से देखना है, इसमें जो न्यूमिनेटर है ये बाइनोमियल टर्म है, इसमें 2 टर्म्स हैं। तो सबसे पहले हमने 10 को 2 से डिवाइड किया, हमारा आंसर क्या आया 5। 5 को हमने इन दोनों से मल्टीप्लाई करना है, ये इंपॉर्टेंट थिंग है इस क्वेश्चन में। जब हम लास्ट क्वेश्चंस कर रहे थे 1 टू 14, उसमें ऊपर भी हमारे पास मोनोमियल सिंगल टर्म ही होती थी, बट यहाँ पे 2 टर्म्स हैं। तो आपने क्या करना है, मिस्टेक से ये नहीं कर देना कि 10 को 2 से डिवाइड किया 5 और 5 को x के साथ मल्टीप्लाई कर दिया ओनली, नो, 5 दोनों से मल्टीप्लाई होगा जितनी भी टर्म्स हो। तो हम क्या लिखेंगे, फाइव एक्स या फाइव एक्स प्लस फाइव वन ज़ा फाइव। देखिए दोनों से मल्टीप्लाई हुआ। अब हम लाइक टर्म्स को सॉल्व कर लेते हैं। फाइव एक्स प्लस टू एक्स कितना हो जाएगा, सेवन एक्स प्लस फाइव एंड नीचे 10, ये आ गया आपका आंसर। क्वेश्चन नंबर 16, अगेन देखिए x plus x plus two over three, तो ये जो नीचे यहाँ पे 3 से डिवाइड हो रही है ये भी बाइनोमियल टर्म है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे हमने क्या ले लिया 1 और 1 एंड 3 का एलसीएम क्या होगा 3। 3 को 1 से डिवाइड करेंगे तो 3 आएगा, 3 को x के मल्टीप्लाई करके आ गया थ्री एक्स प्लस 3 को 3 से डिवाइड किया 1, तो 1 से मल्टीप्लाई करके भी सेम नंबर आएगा। आप लिख भी सकते हैं अपनी समझ के लिए 1, चाहे ना भी लिखिए। यहाँ पे तो आपके पास क्या आ जाएगा थ्री एक्स प्लस वन एक्स या वन एक्स, वन टू ज़ा टू। अब देखिए मैंने आपको क्यों समझाया, हम यहाँ पे 1 नहीं भी लिख सकते थे, वैसे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है 1 लिखने की, बट जब यहाँ पे माइनस होगा ना, आगे कोई सम आएगा तो हम उसको प्रैक्टिस करेंगे, तो अंदर ब्रैकेट में साइन चेंज हो जाते हैं, तो तब आपने ज़्यादा ध्यान देना है। अब यहाँ पे प्लस था तो कोई साइन चेंज नहीं होगा। थ्री एक्स प्लस एक्स कितना आ गया आपके पास, four x plus two upon three, ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का भी आंसर।
अब देखिए यहाँ पे अगेन हम फाइव एंड टू का एलसीएम लेंगे, दैट इज टेन। टेन को फाइव से डिवाइड किया टू, एंड टू थ्री से क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, टू थ्री इज़ सिक्स। देन माइनस, देखिए माइनस वाला सम आ गया जो हम बात कर रहे थे। टेन को टू से डिवाइड किया फाइव, तो हम फाइव लिखेंगे, फाइव को वाई से नहीं मल्टीप्लाई करना, फाइव को दोनों से करना है, इसलिए हम यहाँ पे ब्रैकेट बनाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ध्यान से आपने इस स्टेप को समझना है। देन अब देखिए फाइव वाई ज़ा five y, minus plus minus, यहाँ पे प्लस है, minus plus minus, five two ज़ा टेन। देखिए साइन चेंज हो गया, इसको आपने ध्यान से करना है, इसी में मिस्टेक हो सकती है और आपके मार्क्स कट सकते हैं एग्जाम में। सिक्स में से फाइव गए, कितने रह जाएंगे वन वाई, तो वाई लिख देते हैं माइनस टेन ओवर टेन। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन। अगेन हमें यहाँ पे एलसीएम लेना है, थ्री एंड टू का एलसीएम कितना आ जाएगा आपके पास सिक्स, सिक्स को थ्री से डिवाइड करेंगे टू, तो अब टू को कहाँ लिखें दोनों के आगे, तो यहाँ पे टू ए प्लस वन। जब भी आपके पास एक से ज़्यादा टर्म है, ध्यान रखना है मोनोमियल से, चाहे वो बायनोमियल है ट्राइनोमियल, एक से ज़्यादा टर्म है तो आपको ब्रैकेट में ही रखना है और बाहर वाला नंबर सबसे मल्टीप्लाई होगा। सिक्स को टू से डिवाइड कर देते हैं, थ्री आ जाएगा। अब थ्री भी इस पूरे एक्सप्रेशन से मल्टीप्लाई होगा, तो हम यहाँ पे करते हैं पहले टू टू ज़ा फोर ए प्लस टू वन ज़ा टू प्लस थ्री थ्री ज़ा nine a plus minus minus three one ज़ा थ्री। अब आपको डिटेल में इनको सॉल्व करना तो आता है क्योंकि हमने सारे चैप्टर में जो स्टार्टिंग एक्सरसाइज की है उनमें यही सीखा है। लाइक टर्म्स को प्लस करना माइनस करना, प्लस माइनस माइनस, नाइन में फोर ऐड करेंगे कितना आ जाएगा आपके पास thirteen, a as it is, then plus minus minus, thirteen में थ्री में से टू गए वन, और साइन किसका आता है बड़े डिजिट का, तो आपका आंसर आ गया thirteen a minus one over six. अब देखिए हमें इन तीनों का एलसीएम लेना है, यहाँ पे टू थ्री एंड फोर का हम एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास ट्वेल्व। देन ट्वेल्व को टू से डिवाइड कर दीजिए सिक्स, सिक्स किससे मल्टीप्लाई होगा दोनों से, यस। देन ट्वेल्व को थ्री से डिवाइड कर दो फोर, फोर इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा एज इट इज़ लिख देंगे। ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करेंगे थ्री, और थ्री भी इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा। अब देखिए मैंने सबके साथ ब्रैकेट बनाई, क्यों ब्रैकेट बनाई है क्योंकि हमें बाहर वाले नंबर को दोनों अंदर जो टर्म्स है उनसे मल्टीप्लाई करना है। देन यहाँ पे आ गया हमारे पास सिक्स के जा सिक्स के प्लस सिक्स वन ज़ा सिक्स प्लस फोर टू ज़ा एट के, फोर वन ज़ा फोर, देखिए plus minus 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 plus minus. Then हमारे पास क्या आ जाएगा थ्री इंटू के थ्री के प्लस माइनस माइनस हमने ऑलरेडी यहाँ पे लिख दिया है, minus plus minus three three ज़ा नाइन। देन एलसीएम है हमारा ट्वेल्व नीचे। अब लाइक टर्म्स को एक साथ कर लेते हैं, six k plus eight k minus three k, then plus six minus four minus nine. अब हम इनको सॉल्व कर देते हैं, क्या आ जाएगा सिक्स प्लस एट कितना हो गया आपके पास फोर्टीन के, Then three के को माइनस कर देंगे। यहाँ पे पहले इन माइनस को ऐड कर लेते हैं क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। नाइन प्लस फोर कितना आ गया हमारे पास, थर्टीन और साइन बड़े डिजिट का। नेक्स्ट स्टेप, फोर्टीन में से थ्री गए eleven k plus minus minus, thirteen में से सिक्स गए सेवन और साइन बड़े डिजिट का आता है। यहाँ पे जैसे फोर्टीन के आगे प्लस था तो हमने पॉजिटिव ही रखा है इसको, तो हमारा आंसर आ गया eleven k minus seven over twelve. I hope आपको ये वाला कंसेप्ट भी अच्छे से समझ आ रहा होगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपके पास लेटेस्ट वीडियोस की भी नोटिफिकेशन टाइमली आती रहेंगी। अब हम करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी स्टार्ट। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में क्या है, यहाँ पे कुछ नहीं दिया, डिनोमिनेटर में हमने वन लगा दिया और फाइव एंड थ्री का एलसीएम ले लेते हैं, दैट इज़ फिफ्टीन। फिफ्टीन को फाइव से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, थ्री, तो थ्री को एम से मल्टीप्लाई कर दिया थ्री एम, क्योंकि यहाँ पे सिंगल टर्म थी सीधा मल्टीप्लाई हो गया। फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड करेंगे फाइव, तो फाइव इन दोनों से होना इसलिए पहले ब्रैकेट के बाहर लिखेंगे। और यहाँ पे फिफ्टीन को वन से डिवाइड किया फिफ्टीन ही आ गया, तो हमने फिफ्टीन एम ज़ा यहाँ पे लिख दिया fifteen m. Then next step three m as it is, five m ज़ा five m minus plus minus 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 plus five two ज़ा ten plus fifteen m as it is. Then नीचे क्या आ जाएगा फिफ्टीन। अब यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, लाइक टर्म्स को सॉल्व कर लीजिए, प्लस माइनस माइनस फाइव में से थ्री गए टू एम, साइन किसका आएगा बड़े डिजिट का, plus fifteen m and then ten लिख देते हैं। लाइक टर्म्स को हमने एक साथ कर लिया है यहाँ पे और सॉल्व भी कर दिया है। प्लस माइनस माइनस फिफ्टीन में से टू गए थर्टीन एम और साइन पॉजिटिव रहेगा बड़े डिजिट क्योंकि फिफ्टीन यहाँ पे पॉजिटिव है, तो हमारा आंसर आ गया thirteen m plus ten over fifteen. Question number twenty one, यहाँ पे देखिए three seven five and seven इन तीनों का एलसीएम लेना है हमें, तो हमारे पास एलसीएम क्या आ जाएगा इनका वन हंड्रेड फाइव। हमारे पास वन हंड्रेड फाइव एलसीएम कैसे आया, हमने five three five and seven का एलसीएम कैसे लिया। देखिए एलसीएम आप सबको लेना आता है, जैसे इसके टेबल में नहीं जा सकते as it is, then five के टेबल पे चला जाएगा और देन लास्ट सेवन पे, तो then LCM is equal to three into five into seven, three five ज़ा फिफ्टीन, सेवन ज़ा वन हंड्रेड फाइव, तो हमारा एलसीएम आ गया वन हंड्रेड फाइव। तो हमें सिंपली क्या करना है, यहाँ पे वन हंड्रेड फाइव अपना एलसीएम लिख देना है एंड देन इसको सॉल्व करते हैं। वन हंड्रेड फाइव को थ्री से डिवाइड कर लेते हैं, कितना आएगा थ्री से डिवाइड करके हमारे पास थर्टी फाइव। तो आपको थर्टी फाइव को किससे मल्टीप्लाई करना है, पहले फाइव के साथ, तो thirty five into five one seventy five. देखिए ध्यान से देखना है, अगर आपको ऐसे नहीं समझ आता तो हम रफ में भी समझ सकते हैं।
कि हमें क्या करना है, जो मैंने आपको पहले भी ट्रिक सिखाई थी कि जो भी फ्रैक्शन को सॉल्व करना है उसको रफ में लिखिए और एलसीएम के साथ कर दीजिए मल्टीप्लाई। देखिए थ्री को डिवाइड किया इसके साथ तो क्या आ गया, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थ्री फाइव ज़ा थर्टी फाइव। अब थर्टी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करके आ गया हमारे पास वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव और साथ में x minus four as it is जिनसे मल्टीप्लाई करना है। अब वन हंड्रेड फाइव को फाइव से डिवाइड करते हैं तो आ जाएगा twenty one, twenty one into two आ गया हमारे पास forty two. Five x minus three as it is, one hundred five को सेवन से करेंगे डिवाइड तो हमारे पास क्या आ गया, सेवन से डिवाइड करके यहाँ पे फिफ्टीन, फिफ्टीन सिक्स जो हमारे पास आ गया ninety, x minus four as it is. अब इसके बाद यहाँ पे हम स्टेप कर लेते हैं क्योंकि बीच में हमने यहाँ पे रफ कैलकुलेशंस कर ली थी। यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास one seventy five into x, one seventy five x minus, अब वन सेवेंटी फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करना है, हमारे पास आ गया मल्टीप्लाई करके सेवन हंड्रेड प्लस फोर्टी टू को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं two hundred ten x plus minus minus forty two को थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं हम वन ट्वेंटी सिक्स प्लस नाइन्टी को एक्स से कर दिया नाइन्टी एक्स माइनस नाइन्टी को फोर से कर दिया थ्री सिक्सटी आ गया हमारे पास। और नीचे हमारा एलसीएम क्या है वन हंड्रेड फाइव। अब लाइक टर्म्स को एक साथ लिख लेते हैं, one seventy five x plus two hundred ten x plus ninety x minus seven hundred minus one twenty six and minus three sixty upon किससे डिवाइड करना है वन हंड्रेड फाइव के साथ। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, लाइक टर्म्स को सॉल्व कर देते हैं, इन सबको ऐड कर देते हैं, ये भी माइनस माइनस प्लस हो रहा है और अगेन माइनस का ही होगा, फिर माइनस माइनस प्लस, इन सबको भी एक साथ प्लस कर लेते हैं, इनको भी एक साथ प्लस कर देते हैं, इनको प्लस करके आ गया हमारे पास four hundred seventy five x minus और इन सबको प्लस करके आ गया इलेवन हंड्रेड एटी सिक्स, जो किससे डिवाइड हो रहे हैं वन हंड्रेड फाइव के साथ। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन भी अच्छे से समझ आ गया है। ये हमारा आंसर आ गया। अब हम करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को हम कैसे अटेम्प्ट करेंगे। इसमें ये टर्म, ये जो एक्सप्रेशंस है एक दूसरे के साथ क्या हो रही है, मल्टीप्लाई हो रही है। यहाँ पे प्लस और माइनस का साइन नहीं है बीच में, जहाँ दोनों प्लस कि जिनसे हम सीधा एलसीएम ले लें सारी टर्म्स का, ऐसे नहीं करना। तो आपको इंडिविजुअली इसको सॉल्व करना है, इसको इसको भी सबको मल्टीप्लाई करना है। एक तो ये वे है और दूसरा वे भी है। देखिए यहाँ पे पी है और यहाँ पे भी पी है, इधर भी पी है, इधर भी पी है, और हम ये कॉमन निकाल सकते हैं। कॉमन का क्या मतलब होता है, देखिए पी और पी दोनों में से अगर मैं एक पी बाहर निकाल लूँ तो अंदर ध्यान से समझना है क्या बचेगा, वन। जब कोई वेरिएबल बाहर आ जाता है तो अंदर उसकी जगह पे अगर वो एक ही था, यहाँ पे एक ही भी है ना, तो पी बाहर आ गया तो अंदर हमारे पास वन रह गया ओनली। तो यहाँ पे भी वन आ गया और ये आ गया नीचे थ्री, क्योंकि दोनों पी बाहर आ गए हैं। जब हम कॉमन निकालते हैं तो दोनों की जगह पे वो सेम, जैसे सपोज एक बार पी लिखा है ना, वो दोनों में से ही बाहर आए हैं, तो अंदर दोनों की जगह रह गया आपके पास वन। अब यहाँ ये वाला पी बाहर निकालेंगे, अगेन यहाँ पे टू रह गया प्लस वन ओवर टू, क्योंकि पी तो बाहर आ गया, टू क्यों रह गया, क्योंकि पी की जगह पी बाहर आया है उसके साथ टू बाहर नहीं निकाला। यहाँ पे भी देखिए पी बाहर आएगा, यहाँ पे क्या रह गया हमारे पास three and minus two over three, क्योंकि पी तो बाहर आ गया। अब देखिए वेरिएबल में क्या होता है, देखिए बाहर पी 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 को इनके बीच में तो कोई साइन नहीं है ना, पी मल्टीप्लाई हो रहा है, ब्रैकेट्स हैं P into P into P, तो जब पी थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई होगा तो क्या बन जाएगा, P cube, P multiply P multiply P, P cube, then one plus one over three, two plus one over two and three minus two over three. अब इनको सॉल्व करना है ब्रैकेट में, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास, एलसीएम लेके थ्री, थ्री यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन लगा दिया, थ्री को वन से डिवाइड किया थ्री, वन से मल्टीप्लाई कर दिया ऊपर, सेम एज इट इज़ यहाँ पे भी यही कर देते हैं, वन एंड टू का एलसीएम इज़ टू और यहाँ पे वन एंड थ्री का एलसीएम इज़ थ्री, टू को वन से डिवाइड किया टू, टू टू ज़ा फोर, देन थ्री को वन से डिवाइड किया थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ऊपर as it is P cube, यहाँ पे क्या आ गया four over three, then five over two, यहाँ पे सेवन ओवर थ्री। अब इनको सॉल्व कर देते हैं, सारे मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो ब्रैकेट्स को ओपन कर देते हैं और मल्टीप्लाई का साइन डाल के सीधा इनको लिख देते हैं। देखिए कटिंग हो रही है तो कर देंगे, नहीं तो नहीं। टू वन ज़ा टू टू ज़ा, देन थ्री के ऊपर तो कोई कटिंग नहीं हो रही है, तो हमारे पास क्या आ गया P cube multiply seven, five two ज़ा टेन, सेवन ज़ा सेवेंटी और थ्री थ्री ज़ा नाइन, जिसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं seventy over nine P cube. ये आ गया हमारा आंसर। अब यही सेम क्वेश्चन ट्वेंटी टू हम डिफरेंट वे से करेंगे। वहाँ मैंने आपको कॉमन निकाल के समझाया, मे बी कुछ स्टूडेंट्स को कॉमन निकालना समझ ना आया। और देखिए जैसे हम पहले सिंपल करते थे, यहाँ पे कुछ नहीं है वन लगा लेंगे, जैसे सिंपली हम बाकी सारे सम सॉल्व कर रहे हैं, तो हम इन दोनों का एलसीएम लेंगे, क्या आ जाएगा थ्री, थ्री को वन से डिवाइड किया थ्री और थ्री को पी से मल्टीप्लाई कर दिया three P plus P, bracket बन गई। देन वन और टू का एलसीएम टू, टू को वन से डिवाइड किया टू ही आ गया, टू टू ज़ा फोर। ये सिंपल हम हर क्वेश्चन में कर रहे हैं जितने हमने पहले किए हैं। अगेन एलसीएम इज थ्री और यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री को वन से डिवाइड करके थ्री, थ्री ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो गया, थ्री थ्री ज़ा nine, then three P plus P कितना हो जाएगा, ये वन पी है ना, that is four P over three. Then ये किससे मल्टीप्लाई हो रहा है, four P plus P, five P over two, multiply nine में से टू गए, सेवन पी ओवर थ्री। अब सिंपली देखिए टू वन ज़ा टू टू ज़ा कटिंग हो रही थी और नहीं हो रही, तो टू फाइव ज़ा टेन, टेन सेवन ज़ा सेवेंटी और पी का आंसर क्या आ गया, पी क्यूब, वन टू थ्री है ना, इस पर पी क्यूब हो गया और थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये आ गया हमारा आंसर।
मे बी ये कंसेप्ट कुछ स्टूडेंट्स को डिफिकल्ट लगे, इसलिए हमने ऑलरेडी उसी कंसेप्ट के साथ यहाँ पे सम सॉल्व कर लिया है जिससे हमने बाकी सारे क्वेश्चंस भी सॉल्व किए हैं और आई होप अब आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब हम करते हैं question number 23। Question number 23 again seven over thirty of this. तो पहले हम ऑफ को सॉल्व कर लेते हैं जो ब्रैकेट के अंदर है। यहाँ पे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। फाइव फिफ्टीन और थ्री का एलसीएम फिफ्टीन, फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड करेंगे फाइव, फाइव ऊपर वन से मल्टीप्लाई होके बन गया फाइव पी। फिफ्टीन को फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे वन ही आएगा तो वन सेवन ज़ा सेवन। देन ऑफ की प्लेस पे हम क्या लिखेंगे, मल्टीप्लाई एंड सेवन, ये लाइक टर्म्स हैं P and P, seven plus five twelve P over fifteen. अब देखिए अगर कटिंग होती है तो हम कर सकते हैं, जैसे ये थ्री के टेबल में हो रही है, थ्री टेन ज़ा एंड थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। अगेन किसके टेबल पे हो रही है, टू के टेबल में, टू फाइव ज़ा एंड टू टू ज़ा, तो टू सेवन ज़ा क्या आ जाएगा आपके पास यहाँ पे फोर्टीन पी एंड नीचे फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव। तो ये आ गया आपका आंसर। अब देखिए यहाँ पे ये एक्सप्रेशन इससे क्या हो रही है, डिवाइड, तो पहले हम इंडिविजुअली अंदर एक्सप्रेशंस को सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा सॉल्व करके, वन और सेवन का एलसीएम लेंगे, क्या आ गया हमारे पास सेवन, सेवन को यहाँ पे वन से डिवाइड करेंगे सेवन ही आ गया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, और सेम है सेवन को सेवन से डिवाइड करके वन ही आएगा, वन पी या वन पी ही रहेगा एज इट इज़ सेम. तो टेन आ गया एलसीएम, यहाँ पे नाइन पी एज भी टेन को टेन डिवाइड करके वन ही आएगा, टेन को वन से डिवाइड किया टेन, टेन फोर ज़ा फोर्टी पी। अब फोर्टीन प्लस वन कितना आ गया आपके पास, fifteen P over seven. Divide किससे हो रहा है, forty plus nine that is forty nine P over ten. अब देखिए फ्रैक्शंस को हम डिवाइड तो नहीं करते, क्या करते हैं मल्टीप्लाई का साइन बना के इन साइड को रेसिप्रोकल। तो ये क्या बन गया फोर्टी नाइन पी ओवर टेन बन गया, टेन फोर्टी नाइन ओवर पी। तो अब यहाँ पे देखिए कटिंग तो हो नहीं रही, ना फिफ्टीन की इसके साथ हो रही है, ना ही सेवन की ऊपर वाले नंबर्स के साथ कटिंग हो रही है। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, फिफ्टीन टेन ज़ा one fifty P and forty nine into seven three forty three. यहाँ पे भी हमारे पास पी है और ऊपर भी हमारे पास पी है, तो पी एंड पी कट गए, सेम वेरिएबल कट जाते हैं, तो आपका आंसर आ गया one hundred fifty over three forty three. अगर कटिंग होती है तो हमें करनी है, बट यहाँ पे कोई भी कटिंग नहीं हुई तो सीधा हमारा आंसर आ गया। Question number twenty five, again five and eight का पहले एलसीएम ले लेते हैं, दैट इज़ हमारे पास क्या आ जाएगा फोर्टी, फोर्टी को एट से डिवाइड किया फाइव, फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी फाइव के, फोर्टी को फाइव से किया एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फाइव के। देन ये एज इट इज़ लिख देते हैं अभी बाहर, इन दोनों को माइनस कर देते हैं, ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी फोर गए के, वो भी पॉजिटिव बचे क्योंकि ट्वेंटी फाइव के साथ पॉजिटिव साइन है। देन नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, फ्रैक्शंस को डिवाइड तो नहीं करना होता, मल्टीप्लाई का साइन डाल के इन, इसको इस साइड को रेसिप्रोकल, के से के कट गया, फोर वन ज़ा एंड फोर टेन ज़ा, तो आपका आंसर क्या आ गया वन अपॉन टेन।
अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगेन पहले ब्रैकेट को ही सॉल्व करेंगे। सिक्स एंड थ्री का एलसीएम सिक्स, सिक्स को सिक्स से करेंगे तो वन ही आ जाएगा, ऊपर एज इट इज। सिक्स को थ्री से किया टू, टू को टू से मल्टीप्लाई करके आ गया फोर। देन यहाँ पे कुछ नहीं है, वन लिख लिया, वन एंड थ्री का एलसीएम थ्री ही रहेगा, थ्री को वन से डिवाइड करेंगे थ्री तो थ्री वाई प्लस थ्री को वन से करेंगे, थ्री को थ्री से करेंगे तो वन आ जाएगा। देन फोर प्लस वन कितना आ गया आपके पास, फाइव वाई ओवर सिक्स। डिवाइड किससे हो रहा है ये, इसको पहले ब्रैकेट में सॉल्व कर लेते हैं। Three y plus two y minus one over three, then five y over six divide किससे हो रहा है, three plus two five y minus one over three. अब सिंपली आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई का साइन डाल के इस साइड को रेसिप्रोकल ऐसे लिख देना है। देन थ्री वन ज़ा एंड थ्री टू ज़ा। अब देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको यहाँ पे समझाने लगी हूँ। अब यहाँ पे देखिए फाइव वाई इंटू वन तो फाइव वाई हो जाएगा और नीचे क्या है टू मल्टीप्लाई हो रहा है हमारे पास फाइव वाई माइनस वन दोनों के साथ, क्योंकि मैंने आपको पहले ही समझाया है एक्सप्रेशन अगर बाइनोमियल होगी तो ऐसे ही लिखते हैं। अब यहाँ देखिए मिस्टेक से कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, फाइव वाई को फाइव वाई से कट कर दिया, फाइव वाई कटिंग नहीं होनी क्योंकि यहाँ पे माइनस का साइन है और वो ऊपर सिंगल टर्म है, तो यहाँ पे एक मल्टीप्लाई में नहीं है, टर्म्स प्लस माइनस में है, तो आपको ऊपर एज इट इज़ रहने देना है और नीचे मल्टीप्लाई कर देना है। टू फाइव ज़ा टेन, आपके पास आ गया ten y and two one ज़ा टू, प्लस माइनस माइनस, यह आ गया हमारा आंसर। आई होप आपको ये सारी एक्सरसाइज और सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गए होंगे। इन केस कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपके पास न्यू वीडियोस की भी नोटिफिकेशन टाइमली आती रहेगी। Thank you for watching.